West Bengal भारत में brinjal की खेती के मामले में लीडिंग स्टेट है, लेकिन यहाँ विल्ट बैंगन की खेती की एक बहुत बड़ी समस्या है। विल्ट की वजह से यहाँ के किसानों की पूरी खेती नष्ट हो जाती है और इससे बचाव के लिए कई नर्सरीज के द्वारा उन्हें वाइल्ड brinjal के एक स्पीसीज सोलेनम टर्वम पर ग्राफ्टिंग किए हुए पौधे लगाने की सलाह दी जाती है। सोलेनम टर्वम को हम टर्की बेरी के नाम से जानते हैं। सोलेनम टर्वम वाइल्ड brinjal की कई प्रजातियों में से एक है। हालांकि इस पर ग्राफ्टिंग किए हुए पौधे भी यहाँ के किसानों की विल्ट से संबंधित समस्या का समाधान नहीं कर पा रहा है। वाइल्ड brinjal की एक और स्पीसीज है जिसे हम Solanum sisymbriifolium के नाम से जानते हैं। यह विल्ट के लिए हाईली रेजिस्टेंस शो करता है। Solanum sisymbriifolium बंगाल की लोकल Climate को काफ़ी सूट करता है। बीसीकेवी, जिसे हम विधान चंद्र कृषि विश्वविद्यालय के नाम से भी जानते हैं, वेजिटेबल ग्राफ्टिंग में किए गए रिसर्च में यह पाया गया कि जब हम हाइब्रिड brinjal को Solanum sisymbriifolium पर ग्राफ्टिंग करते हैं तो यह पौधों को विल्ट से बचाती है और बहुत ही अच्छी उपज देती है। अतः West Bengal की लोकल Climate में विल्ट के अगेंस्ट काफ़ी रेजिस्टेंस शो करने की वजह से Solanum sisymbriifolium विल्ट से बचाव के लिए बैंगन की ग्राफ्टिंग में रिकमेंड की जाती है। यहाँ जो मैं आपको पौधा दिखा रहा हूँ, सीडलिंग दिखा रहा हूँ ट्रे में, यह Solanum sisymbriifolium का RootStock है और मैं इसी में अपने जो हाइब्रिड brinjal है उसे ग्राफ्टिंग करने वाला हूँ, क्योंकि West Bengal से ही मेरा brinjal का Grafted brinjal का 500 पौधों का ऑर्डर है और इसी RootStock पे ग्राफ्टिंग करके मैं उन्हें प्रोवाइड करने वाला हूँ।